आज मैं आपके लिए कटहल कढ़ी kofta की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही आसानी से बनेगा और टेस्टी भी बनेगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो आइए बनाते हैं। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। कटहल करी kofta बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम कटहल को काट करके और इसे अच्छे से धो करके ले लिए हैं। अब हमें इसे बॉयल करेंगे तो एक प्रेशर कुकर लिए हैं। कटहल को हमें प्रेशर कुकर में बॉयल करना है। तो अब हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे, लगभग एक से डेढ़ गिलास। थोड़ा सा इसमें हम नमक डालेंगे। नमक डालने से कटहल जल्दी बॉयल हो जाता है। प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करके और अब हम गैस पर बॉयल होने के लिए रख देंगे। और कुकर में हमें दो सीटी लगवानी है। तो ये पहला सीटी लग चुका है और ये अब दूसरा सीटी लग गया है। गैस को हम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने तक इंतज़ार करेंगे। कुकर का प्रेशर निकल चुका है तो अब हम इसे खोल करके देखेंगे और ये आप देख सकते हैं कटहल अच्छे से बॉयल हो गया है, अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसे छान करके एक बाउल में निकाल लेंगे। इस प्रकार से सारे कटहल को हम एक बाउल में निकाल लिए हैं। अब हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे और कटहल को उसी में रख देंगे। एक हम पोटैटो मैशर लेंगे। पोटैटो मैशर से हमें अच्छे से इसे मैश करना है। कटहल को हमने अच्छे से मैश कर लिए हैं। अब हम इसे मसाले डालेंगे तो आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच Garam Masala, एक छोटा चम्मच साबुत जीरा। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। बारीक कटा हुआ धनिया, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। एक कप मैंने बेसन लिया है। बेसन को आधा डाल देंगे और आधा बेसन को बचा करके रख लेंगे। पहले इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। अगर ज़रूरत होगी तो और हम बेसन डालेंगे। तो ये हमने सारे बेसन को जो एक कप बेसन लिए थे उसे हम डाल दिए हैं और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। kofta बनाने के लिए कटहल को मसाले में अच्छे से मिला लिए हैं। अब हम इस प्रकार से नींबू का आकार देते हुए इसे बनाते जाएंगे और एक प्लेट में रखते जाएंगे। kofta बड़ा या छोटा आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो सारे कोफ्ते को हम बना करके ले लिए हैं। दो बड़े साइज के प्याज को लंबे स्लाइस में काट करके ले लिए हैं। दो बड़े टमाटर को भी काट करके ले लिए हैं। तो अब हमें इसे ग्राइंड करना है। तो सबसे पहले हम प्याज को ग्राइंड करेंगे और इसमें आठ से दस लहसुन डालेंगे।
तो यहाँ पर मैंने प्याज को ग्राइंड कर लिए हैं। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। प्याज टमाटर को हम अलग अलग ग्राइंड करेंगे। इसका ग्रेवी बहुत टेस्टी बनता है अलग अलग ग्राइंड करने से। तो अब हम टमाटर को भी ग्राइंड कर लेंगे इसी जार में। और ये टमाटर को हमने ग्राइंड कर लिए हैं, इसे भी हम एक बाउल में निकाल लेंगे। तो सबसे पहले हम kofta को fry करेंगे। तो तेल को गर्म होने के लिए रख दिए हैं, तेल गर्म हो गया है। तो अब हम फटाफट इसमें kofta डालेंगे। कढ़ाई में जितना भी स्पेस हो उसमें उसी अनुसार से हम kofta डालेंगे। तो ये हमने सारे कोफ्ते को एक बार में तल करके निकाल लेंगे। एक साइड जब गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इसे पलटेंगे। तो ये आप देख सकते हैं ये गोल्डन ब्राउन हो गया है और ये अच्छे से तल चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और ये हमारा कटहल kofta तैयार हो गया है। तो अब हमें इसे ग्रेवी में डालना है। सारे कोफ्ते को हमने तल कर के ले लिए हैं। तो अब हम इसी कढ़ाई में सब्जी बनाएंगे। यहाँ पर मैंने कुछ साबुत मसाले लिए हैं, दो तेज़पत्ता, एक दालचीनी, आठ से दस काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, चार लौंग, एक छोटा चम्मच साबुत जीरा। अब हम खड़े मसाले को डाल देंगे। कुछ सेकंड के लिए खड़े मसाले को हम पका लेंगे। अब हम ग्राइंड किया हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को हम एक से दो मिनट तक पकाएंगे। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। मसाले को अब हम अच्छे से भूनेंगे। मसाले को दो मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें ग्राइंड किया हुआ टमाटर डालेंगे। टमाटर डालने के बाद हम अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम तीन से चार मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और ध्यान रहे कि kofta में भी हमने नमक डाले हैं। नमक को हम अच्छे से मिला लेंगे। मसाले को भूनते हुए चार मिनट हो गया है। तो अब हम इसमें पानी डालेंगे। यहाँ पर मैंने दो गिलास पानी डाले हैं। ग्रेवी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, गाढ़ा या पतला। मसाले को अब हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें कोफ्ते डालेंगे। तो सारे कोफ्ते को हम ग्रेवी में डाल लेंगे। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे। आधा छोटा चम्मच Garam Masala डालेंगे, अच्छे से मिला लेंगे।
चार से पाँच मिनट तक इसे हम ढक कर के पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद हम देखेंगे और ये आप देख सकते हैं ग्रेवी वाले कटहल kofta बनकर तैयार हो गया है। थोड़ा kofta को हम अच्छे से मिला लेंगे और अब हम गैस को बंद कर देंगे और ये बहुत ही लाजवाब कटहल kofta बनकर तैयार हो गया है। तो फटाफट अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकालेंगे। इसे आप पूड़ी, पराठे, रोटी या चावल के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। और ये आपको ये kofta निकाल करके दिखा रही हूँ, बहुत ही सॉफ्ट बना है। तो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनेगा और सॉफ्ट बनेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ।